Hello friends, welcome back to GharPeSeekho. तो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सभी लोग? मैं उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, तंदुरुस्त होंगे और मस्त होंगे। तो चलिए फ्रेंड, आज बनाएंगे कटहल का अचार। तो ये मैंने कटहल काट लिया है, आधा कटहल मैं बॉईल कर रही हूँ सब्ज़ी के लिए आलू के साथ में, और जो आधा कटहल है उसको मैं अलग से तेल में पकाऊंगी अचार के लिए, क्योंकि जो बॉइल्ड वाले कटहल का अचार होता है वो ज़्यादा दिन तक चलता नहीं है और ख़राब हो जाता है। इसलिए हम कटहल को तेल में पकाएंगे, इससे उसकी लाइफ बढ़ जाती है। यही इसकी टिप्स है मेन कटहल के अचार की, कि हमें इसको तेल में पकाना है। पहली टिप्स ध्यान रखें। और मैं सरसों के तेल का इस्तेमाल करती हूँ अचार बनाने के लिए। आप जो भी तेल का इस्तेमाल करते हैं वो तेल यूज कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो ये देखिए, कटहल को हमें पूरा अच्छे से आ, आ, तेल में डाल के इसको काफ़ी देर तक पकाना है। कम से कम स्लो मीट आंच पे पकाइएगा, दस मिनट लग जाएगा इसको पकाने में, धीरे धीरे पकाएंगे तो। और जब ये हल्का सा सॉफ्ट होने लगे, बहुत ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है क्योंकि अचार में जब आम और मसाले मिलते हैं ना तब वो धीरे धीरे सॉफ्ट हो जाता है। तो ये देखिए, ये कटहल मैंने पका दिया है, हल्का सा ये लाइट ब्राउन जैसा हो जाएगा थोड़ा सा, तभी हमें इसको बंद कर देना है। तो इससे क्या होता है ना, कटहल की लाइफ स्पैन बढ़ गई है और हमारा अचार बहुत दिन तक रखा रहेगा। तो इस तरीके से ही अचार बनाएं। और इसके साथ मैं डालती हूँ किसे हुए आम। किसे हुए आम डालने से ना जो जल्दी उसमें खट्टापन आ जाता है कटहल के अंदर और पूरे में मिक्स भी हो जाता है। पहले लोग ना पीसेस डालते थे, तो पीसेस डालने से टाइम लगता है कटहल में, तो मैं किस के डाल देती हूँ। तो ये देखिए, मैंने आम को किस लिया था और कटहल को भी मिक्स कर दे रहा है एक डब्बे में। जो मैंने अचार का मसाले का वीडियो आपके साथ शेयर किया था वही मसाला है ये, उसी को मैं डाल रही हूँ। और इसके साथ मैं थोड़ा इसमें ऐड करूँगी हल्दी, नमक, मिर्ची और सरसों का तेल एक्स्ट्रा, तो जिससे कि हमारा जो अचार है अच्छे से मिक्स हो जाएगा। ये देखिए, मैंने कुछ सरसों, एक कच्ची घानी वाला है तो मैं इसलिए इसको ऐसे ही मिक्स कर दी हूँ। आप चाहें तो इसको गुनगुना करके भी डाल सकते हैं। तो देखिए ये, क्योंकि मसाला बहुत ज़्यादा डालने से भी क्या होगा ना कि आ, थोड़ा सा ज़्यादा मसाला मसाला हो जाता है, इसलिए मैं इसको इस तरीके से बना रही हूँ। आप तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने डाल दिया है हल्दी। मेरे को एक्स्ट्रा मिर्ची चाहिए था क्योंकि चटपटा बनाना है अचार, तो आप अलग से मिर्ची का इस्तेमाल कर सकते हैं। और हल्दी नमक को आप पहले से भी मिक्स करके रख सकते हैं, जैसे कि आम है या कटहल का अचार बनाते हैं तो फिर बाद में अभी आप मसाला मिला सकते हैं। तो इस तरीके से मैंने ये इसमें मिला दिया है। इसको फिर मैंने ओवरनाइट आ, इसी डब्बे में छोड़ दिया था। और ओवरनाइट छोड़ने से क्या होगा ना कि आपका जो अचार में नमक वगैरह अच्छे से मिक्स हो जाएगा फ्रेंड्स। और उसके बाद ही हम इसको आ, जो मसाला है आ, ये कटहल का तो ये देखिए फ्रेंड्स ये अच्छे से गल गया है। आ, मैंने इसको आ, पूरी रात और पूरा दिन रख दिया था। अब हम इसको डब्बे में स्टोर कर देंगे। आप चाहें तो फ्रेश फ्रेश भी खा सकते हैं। आ, थोड़ा सा कटहल रहेगा थोड़ा सा हार्ड लगेगा खाने में। बाकी इसको आप 10-15 दिन के बाद खाएंगे ना या कुछ आ, या आप जल्दी खाना चाहते तो उसका धूप में रख सकते हैं। और यदि आप 10-15 दिन के बाद खाएंगे तो ये अचार एकदम टेस्टी लगेगा और अच्छा लगेगा। तो फ्रेंड्स इस तरह से आप इसको कांच के जार में, यदि कांच का जार नहीं है तो प्लास्टिक के जार में भी रख सकते हैं। तो ये देखिए मेरा अचार के तीन डब्बे इसमें भर गए हैं। वो जो हाफ के जी वाला डब्बा आता है ना। फ्रेंड वीडियो पसंद आया तो वीडियो को like share and subscribe. Thank you friends and bye bye.